हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप लोगों का bull vs Bear में। तो आज है 10 नवंबर संडे। आज हम एनालिसिस करेंगे Natural Gas की 11 नवंबर यानी कि मंडे के लिए। तो अगर आपने अभी तक crude oil की एनालिसिस नहीं देखी है 11 नवंबर के लिए तो वो आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हो, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो अब देरी ना करते हुए सबसे पहले वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये आपके सामने चार्ट ओपन है Natural Gas का। ये मैंने Natural Gas का डेली टाइम फ्रेम पर चार्ट ओपन करके रखा है। तो सबसे पहले जैसा कि हम हर वीडियो में ये जानते हैं कि किसी भी स्टॉक या किसी भी इंडेक्स की एनालिसिस करने के लिए सबसे पहले उस इंडेक्स या उस स्टॉक का ट्रेंड हमें पता होना चाहिए कि वो किस ट्रेंड में है। तो जनरली तीन ट्रेंड होते हैं। सबसे पहले हमें ये पता करना है कि वो अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में है या फिर साइडवेज है। तो इसी तरह से Natural Gas का ट्रेंड पता करने के लिए हमने इसको डेली टाइम फ्रेम पर ओपन कर लिया है। तो अब हम देखते हैं Natural Gas का ट्रेंड किस साइड है। तो आप लोगों को एक ये ट्रायंगल पैटर्न शो हो रहा होगा Natural Gas में। मैं आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ। ये एक ट्रायंगल पैटर्न, यहाँ से ये एक है और नीचे से ये एक सपोर्ट लाइन आ रही है। इस ट्रायंगल पैटर्न में जब भी मार्केट ऊपर की साइड जाता है तो नीचे की तरफ आता है, फिर नीचे से कंसोलिडेट करके ऊपर जाता है, फिर ऊपर से टकरा के कंसोलिडेट करके नीचे आता है, फिर यहाँ से कंसोलिडेट करके ऊपर जाता है। अब ये यहाँ पर आके खड़ा हो गया है। अब हम देखते हैं ये ऊपर की ट्रेंड लाइन से इसको ब्रेकआउट करके ऊपर निकल जाएगा या फिर यहाँ से कंसोलिडेट करके वापस नीचे की साइड इस ट्रेंड लाइन की तरफ ये आएगा। तो अब हमें पता चल गया डेली टाइम फ्रेम से कि मार्केट अभी किस जोन में घूम रहा है। तो मार्केट अभी इस ट्रायंगल के अंदर घूम रहा है। तो जो भी लोग पोजिशनल ट्रेडर होंगे वो अपना ट्रेड इस तरीके से प्लान करेंगे, जो भी इस ट्रायंगल के जोन होंगे उसके बेसिस पे अपना लॉन्ग टर्म के लिए प्लान करेंगे। तो अब हमें पता चल गया कि किस जोन में Natural Gas अभी ट्रेड कर रहा है। इन दोनों ट्रेंड लाइन के, ट्रायंगल ट्रेंड लाइन के बीच में मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है। तो अब हम देखते हैं, ये तो हो गया पोजिशनल ट्रेडर के लिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, और इस वीडियो का हम लाइक एम रखते हैं 100 लाइक्स, तो आप सब लोग अपना प्यार बरसाना मत भूलना। तो चलो अब हम देखते हैं डेली टाइम फ्रेम पे, यानी 11 नवंबर को मंडे के दिन Natural Gas क्या कर सकता है। तो चलो 15 मिनट की टाइम फ्रेम पे मैं अभी 30 मिनट की टाइम फ्रेम पे मैं Natural Gas को ओपन कर लेता हूँ। ये Natural Gas यहाँ पर ओपन हो गया, ठीक है। अब देखो, आपको पता है ऊपर वाली ट्रेंड लाइन से मार्केट जब भी टकराता है तो कंसोलिडेट करके नीचे आता है, लेकिन अब हमें ये देखना है कि ये यहाँ से कंसोलिडेट करके ऊपर की साइड जाता है ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करके, या नीचे की साइड आता है। तो देखो सबसे पहले सिंपल से लेवल है, अगर मार्केट, एक सेकेंड मैं आपको ड्रॉ करके क्लियर दिखाता हूँ। अगर मार्केट 224 वाला जो जोन है, ये वाला जो जोन है, इसको अगर ब्रेकडाउन करता है तो ये नीचे की साइड सीधा आएगा 219 तक के लेवल पे, ठीक है। और अगर 219 तक 19 का लेवल भी ब्रेकडाउन करता है तो इसके लिए नीचे के लॉन्ग टर्म के लिए लेवल ओपन हो जाएंगे जो कि 202 तक के लिए होंगे, ठीक है। और अगर ये 202 को भी ब्रेकडाउन कर देता है, 202 को ब्रेकडाउन कर देता है तो इसके लिए नीचे के लेवल ओपन होंगे, यानी कि 192 तक के लेवल ओपन हो जाएंगे नीचे के लिए। इसको देखो, ये एक दिन में नहीं आएंगे, हो सकता है 3-4 दिन में आए, लेकिन आएंगे ज़रूर। ये यहाँ से अगर ब्रेकडाउन करता है तो 194 192 तक के लेवल हमारे लिए नीचे ओपन हो जाएंगे। अगर आप एग्जैक्ट पूछो तो मैं आपको एग्जैक्ट बताता हूँ, 192 तक के लिए लेवल ओपन हो जाएंगे। तो अब एक बार फिर से हम देखते हैं, अगर मार्केट डाउन साइड की तरफ 224 को ब्रेकडाउन करता है तो 219 तक के लेवल खुल जाएंगे, और अगर 219 को भी ब्रेकडाउन करता है तो नीचे के लेवल खुल जाएंगे, 202 का लेवल खुल जाएगा, और 202 का लेवल भी ब्रेकडाउन करता है तो 192 का लेवल खुल जाएगा। इनके बीच में भी छोटे छोटे जोन है। अब अगर देखो, अगर एक और जोन पूछो बीच में, अगर आप एक और पूछते हो कहाँ पर ये होल्ड कर सकता है, तो वो जोन है ये 208। 208 पर मार्केट और रुक सकता है, यानी कि 224 को तोड़ा तो 219 तक आ सकता है, 219 को तोड़ा तो 208 तक आ सकता है, और 208 को तोड़ा तो 202 तक आ सकता है, 202 को भी तोड़ता है तो 192 तक आ सकता है, ठीक है। ये तो हो गए डाउन साइड के लेवल। अब आ जाओ अप साइड के लेवल। अगर मार्केट डाउन साइड की तरफ नहीं टूटता है तो क्या होगा? अगर मार्केट यहाँ से कंसोलिडेट करके ऊपर की साइड यहाँ से थोड़ा और कंसोलिडेट करके इस ट्रेंड लाइन को तोड़ता है तो मार्केट के लिए ये वाला लेवल ओपन हो जाएगा। कौन सा? 235 तक का लेवल ओपन हो जाएगा, 235 236 तक का लेवल ओपन हो जाएगा। अब अगर मार्केट 200 इसको भी ब्रेकडाउन कर दे, इसको भी ब्रेकआउट कर देता है तो मार्केट के लिए कौन सा लेवल ओपन हो जाएगा? ये वाला। अगर 235 को भी ब्रेकआउट कर देता है तो 244 तक का लेवल मार्केट के लिए ओपन हो जाएगा, ठीक है। 244 को भी ब्रेकआउट करता है तो मार्केट के लिए 254 तक का लेवल ओपन हो जाएगा, ऊपर तक का। मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। देखो, अगर 234 को भी ब्रेकआउट करता है तो 244 का लेवल ओपन हो जाएगा, 244 को भी ब्रेकआउट करता है तो 254 का लेवल ओपन हो जाएगा। ये आपको अप साइड और डाउन साइड दोनों की साइड लेवल आपको मिल गए हैं। सेम टू सेम चार्ट आप अपने चार्ट में बना सकते हो या फिर आप इन लेवल को लिख सकते हो। अगर आप खुद के चार्ट में ड्रॉ करोगे तो खुद सीख जाओगे और आपको फिर किसी भी एनालिसिस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद ही एनालिसिस कर सकते हो। और अगर सिर्फ जोन लिख लोगे तो फिर सिर्फ आपको नंबर ही पता चलेगा, आप एनालिसिस तो नहीं सीख पाओगे। इसलिए अपने खुद का चार्ट सेम इस तरीके का बनाना ज़रूर सीखो।
और ट्रेड करने से ज़्यादा कहाँ ट्रेड नहीं करना है इस पे ध्यान देना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। मैं एक बार फिर से समअप कर देता हूँ Natural Gas को। देखो 225.7 पे अभी Natural Gas चल रहा है। अगर डाउन साइड की तरफ 224 को तोड़ता है तो इसके लिए लेवल ओपन हो जाएंगे 219 के, और 219 को तोड़ता है तो 208 का, 208 को भी तोड़ता है तो 202 का लेवल ओपन हो जाएगा, और 202 को भी तोड़ता है तो 192 का लेवल ओपन हो जाएगा। अप साइड की तरफ अगर ये एक जोन में चल रहा है, इस छोटे ट्रायंगल का ब्रेकआउट करता है तो 235 का लेवल ओपन हो जाएगा, 34 से लेकर 35 का, उसको भी तोड़ता है तो 244 का लेवल ओपन हो जाएगा अप साइड, उसको भी तोड़ता है तो 254 का लेवल ओपन हो जाएगा। I hope आपको ये एनालिसिस अभी तक समझ में आ गई हो, और अगर कोई भी चीज़ समझ में नहीं आई हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना, और जो चीज़ सबसे अच्छी लगी हो वो भी कमेंट करना। और इस वीडियो का एम रखते हैं फिर से 100 लाइक्स के लिए। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Good bye.